बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मैं हूं फरीहा सलीम और आप देख रहे हैं फूड शॉर्ट्स और मैं आज आपके लिए लेकर आई हूं क्रिस्पी करारे और बड़े ही फ्लेवरफुल ब्रेड कटलेट्स की रेसिपी। हमेशा की तरह पूरा मुकम्मल गाइड करूंगी सारी टिप्स और ट्रिक्स के साथ और बहुत ही ईजी वे में आपको मैं सिखाऊंगी बनाना कि कैसे हम मज़ेदार से ब्रेड कटलेट्स बनाएंगे। लेकिन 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 शर्त सिर्फ ये है कि वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, एंड तक वीडियो देखनी है तो आप बना सकते हैं परफेक्ट रेसिपी। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने एक पाव बॉयल आलू लिए हैं, उनको मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है और उसके बाद ये कुछ सब्जियां और चिकन है। चिकन को मैंने नमक डाल के बॉयल किया, फिर उसको इस तरह से श्रेड कर लिया चॉपर की मदद से। आप हाथ की मदद से कर लें अगर चॉपर नहीं है तो। कुछ बंद गोभी है जिसको मैंने बारीक बारीक काटा है और बारीक बारीक चॉप की हुई गाजर है जिसको मैं इसमें ऐड करूँगी। आप अपनी पसंद के मुताबिक कोई भी सब्जियां और भी इनमें ऐड कर सकते हैं, जैसे कि बॉयल मटर और कैप्सिकम वगैरह। तो जनाब इसके बाद इसमें ऐड कर लेते हैं मसाले। एक चम्मच इसमें मैं डालूंगी धनिया पाउडर का और आधा चम्मच इसमें जाएगा जनाब ज़ीरा पाउडर का और डालेंगे इसमें आधा चम्मच चिली फ्लेक्स का और इसमें ऐड करेंगे हम एक चम्मच भर के कुटी हुई हरी मिर्च का। लाल मिर्च मैं ऐड नहीं कर रही, अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पर आप लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और डालेंगे जनाब इसमें धनिया, इसको फ्रेश फ्लेवर देने के लिए और अच्छा लुक देने के लिए। लो जी, नमक तो मैं डालना भूल ही गई थी, आधे से ज़्यादा चम्मच मैं इसमें नमक डालूंगी, आप अपने टेस्ट के लिहाज से डाल सकते हैं। और फिर इसको करेंगे अच्छी तरह से मिक्स। जनाब इसको रख देते हैं साइड पर और नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। ब्रेड के ये जो फर्स्ट पीस है इसको आपने यूज़ नहीं करना, इसको रख दें साइड पे। इसको भी मैं बताती हूँ कि आप कैसे यूज़ कर सकते हैं। बाकी ब्रेड के आपने इस तरह से चारों तरफ से बारीक बारीक किनारे चॉप कर लेने हैं। ये जो ब्रेड का फर्स्ट पीस होता है या ये जो ब्रेड के किनारे मैंने काट लिए हैं, आपने इसको ज़ाया नहीं करना। इससे हम बड़े ही ज़बरदस्त से ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं ईज़िली। उसकी रेसिपी मेरे चैनल पर मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मैं आपको दे दूँगी, जाके देखिएगा और ब्रेड क्रम्स बनाइएगा और इसी रेसिपी में यूज़ भी आपको करने का मौका मिल जाएगा। अच्छा जी जनाब, अब मैंने एक प्लेट में ना तकरीबन एक से डेढ़ टेबल स्पून पानी का डाला है और आपने क्या करना है, वो ब्रेड जिसके हमने किनारे काट लिए हैं उस ब्रेड को आपने इस पानी पर रखना है and let the bread soak all the water. अगर आपको लगता है कि ब्रेड पूरी तरह से गीली नहीं हुई अभी तो आप मज़ीद एक आध चम्मच और पानी का डाल सकते हैं, लेकिन आपने पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना कि ब्रेड बिल्कुल बहुत ज़्यादा गीली होकर टूटने लग जाए। सिर्फ आपने टू थ्री टेबल स्पून पानी के डालने हैं या सिर्फ इतना पानी के सारा पानी जो है वो ब्रेड के अंदर जज्ब हो जाए। ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि इस तरह से ब्रेड को शेप देना बहुत ही आसान हो जाता है और ब्रेड टूटती नहीं है। जब आप ड्राई ब्रेड को फोल्ड करने की या मोल्ड करके कोई शेप देने की कोशिश करते हैं तो वो टूटने लग जाती है। ठीक है जी, इस तरह से आपने हैंडफुल अमाउंट लेना है, थोड़ा सा उसको इस तरह से हाथ से बाइंड कर लें ताकि वो खुले नहीं और हमें शेप देने में आसानी हो। और जनाब इसको इस तरह से मैं बंद करके अपने हाथों से हल्का सा प्रेस करूँगी ताकि यहाँ जो है वो इसकी शेप कोई एक फ़िक्स हो जाए। मैं इस तरह से रोल कटलेट्स की शेप शेप बना रही हूँ। आप चाहें तो आप कोई भी शेप इसको दे सकते हैं।
अच्छा जी, ये जो फिलिंग है, इसी फिलिंग, सेम फिलिंग से आप बहुत ही मज़ेदार से सैंडविचेस भी बना सकते हैं। ये बहुत ही लाजवाब फिलिंग है। फिलिंग अगर अच्छी तैयार हो जाए तो वो आप रोल में या समोसे में किसी भी चीज़ में आप कर सकते हैं, जो भी चीज़ आपको ज़्यादा पसंद है, ये फिलिंग बहुत अच्छी है। चलिए जी, ये शेप जो है वो तैयार हो गई है। इसी तरह की मज़ीद जो है वो कुछ कटलेट्स मैंने और तैयार कर लिए हैं। नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो अंडे लिए हैं, इनको मैं अच्छी तरह से बीट करूँगी और इनमें मैंने तकरीबन एक से दो चम्मच ऑयल के ऐड किए हैं और मैंने इसको बड़े अच्छे तरीके से बीट करना है। ऑयल इसलिए ऐड करते हैं, एक तो ऑयल ऐड करने से इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना वो बैलेंस हो जाती है और बहुत थिक लेयर जो है वो आपके कटलेट से जो भी चीज़ आप कोट कर रहे हैं उसके ऊपर नहीं आती और ना ही जो है ना इसमें इसके लम्स बनते हैं। देखिए ये कितनी स्मूथ और मज़ेदार सी कंसिस्टेंसी हो गई है एग की। तो अब आपने क्या करना है कि कटलेट्स उठाना है, एक दफ़ा अच्छी तरह से आपने उसको एग के साथ कोट कर लेना है और दूसरी दफ़ा आपने ब्रेड क्रम में इसको कोट करना है अच्छी तरह से। और जनाब अगर आप चाहें तो आप डबल कोटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन एक ही कोटिंग के साथ ये काफ़ी क्रिस्पी और मज़ेदार हो सकता है। ये ब्रेड क्रम्स मैंने घर पर ही बनाए हैं और उन्हीं ब्रेड के किनारों के साथ बनाए हैं जो मैंने आपको दिखाए थे।
रेसिपी के लिए लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। इस तरह से सारे जो है ना वो रोल्स मैंने कोट कर लिए हैं। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे और फ्लेम को कर देंगे मीडियम। एक एक करके सारे रोल प्लेस करेंगे, उलट पलट कर इनको क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। और जनाब आपने करना ये है कि अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही मज़ेदार और आसान रेसिपीज़ के लिए। और अगर ये स्पेसिफिक वीडियो और मेरा बताने का तरीका आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और हम इसी तरह की मज़ेदार रेसिपीज़ लेकर आपके साथ शेयर करने आते रहें। लीजिए जनाब, रोल्स हो गए हैं डन और इनको निकाल लेते हैं, डिश आउट कर लेते हैं और सर्व करें अपने किसी भी पसंदीदा सॉस या किसी भी चटनी के साथ। फ्रेंड्स, फैमिली, बच्चे, इवेंट या कोई भी पार्टी हो, आप किसी भी जगह पर ये रोल्स बना सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त अगली रेसिपी तक के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।